Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हम बात करने वाले हैं bsc 2nd semester के जितने भी स्टूडेंट हैं, तो chemistry के हम फर्स्ट पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे कि फर्स्ट पेपर में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। तो अभी हम इसको थोड़ा चेंजेस कर देते हैं, ठीक है। इसको देखिए, अब हम बात करने वाले हैं फर्स्ट पेपर के बारे में। तो आपको देखिए मैं बता दूं, जो भी स्टूडेंट 2024 में पेपर देगा उसमें आने वाले क्वेश्चन महत्वपूर्ण कौन-कौन से हैं वही बताऊंगा इस वीडियो में, ठीक है। तो इस वीडियो में लगभग में ये क्वेश्चन 17 से 18 क्वेश्चन हो सकते हैं और आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस जो मैं आपसे वादा करता हूँ हर वर्ष जो किया है, हर सेमेस्टर में जो मैंने आपसे वादा किया है, मैंने उस वादे पर खरा उतरा हूँ। और आपने देखा होगा कि मैंने जितने अब तक आपने 5 सेमेस्टर तक पेपर दिए हैं और मैंने जो जो क्वेश्चन बताए वो क्वेश्चन आपके पेपर में आए हैं। मतलब कम क्वेश्चन पढ़कर भी आप अच्छे नंबर से पास हो रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि Paper Hacker आपका हमेशा साथ दे रहा है। तो बहुत सारे स्टूडेंट, अ, इस इनके नोट्स के बारे में सर्च करते होंगे कि नोट्स कहाँ मिलेगा। तो हमारी वेबसाइट आपको दिखती होगी, Paper Hacker dot online website पर आप ओनली रीड कर पाओगे। बहुत सारे लोग कहते हैं कि नहीं इसमें तो पेड है, पैसे। देखो वहाँ डाउनलोड वाले बटन पर टच करोगे तो आपको पैसे देने पड़ेंगे, वरना आप वहीं पढ़ सकते हो फ्री में, कोई दिक्कत नहीं है। वेबसाइट पर ही पढ़ो, कोई इशू नहीं है, ठीक है ना। डाउनलोड करोगे तो पेमेंट देना पड़ेगा। अब डाउनलोड नहीं करना है, हमें तो पढ़ना है, चाहे हम अपने फ़ोन में डाउनलोड करके पढ़ें या फिर नॉर्मली वहीं पढ़ लें, तो बात तो वही है ना। तो वहाँ एक ऑप्शन होगा, प्लस माइनस का होगा, एक प्लस का होगा, एक माइनस का होगा, और यहाँ इस तरीके का तीर के निशान होंगे कुछ इस तरीके के। आपको इस बटन पे टच करना तो पीडीएफ डाउनलोड होकर आ जाएगी ऑटोमेटिकली। इस पर टच करोगे तो फुल स्क्रीन पर आ जाएगी, फिर आप आसानी से इसको पढ़ सकते हैं। आपको कोई भी पेमेंट देने की कहीं भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं। एंड उसके बाद में हमने सोचा है कि हम, मैं आपको सोच रहा हूँ कि आपको इसके वीडियो भी प्रोवाइड करा दूँ, ठीक है, इन क्वेश्चनों के आंसरों की शॉर्ट में। तो मैं टीचर को हायर करूँगा, तो अभी मैंने ढूंढ रहा हूँ। तो अभी एक मैम तो चल रही है जो सेकंड सेमेस्टर का स्टार्ट कर रही है, उन्हें chemistry खत्म होने वाली है उनकी। तो सेकंड सेमेस्टर में आपका भाई बहन कोई भी है तो उन्हें एमसीक्यू क्वेश्चन तो मैंने करा दिए, वही करा रही हैं, और उसके बाद में रिटर्न स्टार्ट करा देंगे, ठीक है। तो डरने की ज़रूरत नहीं है। देखो पेपर में आपको सिंपल तरीके से मैं हमेशा बोलता हूँ कि कॉपी को पूरा भर के आओगे अच्छे नंबर मिलेंगे, कॉपी खाली छोड़ जाओगे और आप चाहे भले ही कुछ भी लिख रहे हो, कुछ नहीं लिख रहे हो, तो कॉपी खाली है तो समझ लो नंबर वहाँ नहीं मिल पाएंगे। तो इसलिए कह रहा हूँ जो भी लिखना है उस क्वेश्चन के आधार पर ही लिखो, उसके ही बेस पर लिखो, और उसका ही तरीका होना चाहिए कि क्या है chemistry का तरीका, उस तरीके से आप लिखेंगे हेडिंग डाल के, तो आपको नंबर अच्छे मिलेंगे और अच्छे नंबर से आप पास होगे। तो डरने की ज़रूरत नहीं है, किसी तरीके की घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको कोई भी प्रॉब्लम्स है तो आप दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम को शेयर भी कर सकते हैं। 70373278 और 38, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर लीजिए। और उसके बाद में हमारे नंबर को सेव भी कर लीजिए। और कोई भी प्रॉब्लम है, मैंने एक न्यू चैनल है डॉक्टर बनो ऑनलाइन के नाम से, तो उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लो। आपका सपोर्ट चाहिए मुझे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। साथ ही साथ यूट्यूब पर आप सर्च करेंगे डॉक्टर बनो ऑनलाइन, वहाँ पर मैं आपको डॉक्टर से रिलेटेड मेडिसिन मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी देता हूँ कि आपको किस तरीके से कैसे क्या करना चाहिए, कौन सी मेडिसिन खानी चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें और कौन सा परहेज करना चाहिए, कौन से पेशेंट को हमें क्या चीज़ देना चाहिए, यदि आप नर्सिंग डिपार्टमेंट से तो भी आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। ठीक है, अब हम बात करने वाले हैं अपने chemistry के फर्स्ट पेपर में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें आठ यूनिट है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से हमने सेकेंड यूनिट को स्टार्ट किया है। तो देखिए क्वेश्चन तो आपको बहुत देखने को मिल रहे हैं, आप इस क्वेश्चन को देखकर डरिए मत कि हम क्या सर आप ये सारे क्वेश्चन कराएंगे, ये तो लगभग में पचास क्वेश्चन होने वाले हैं। बिल्कुल ये पचास क्वेश्चन से ज़्यादा होंगे, लेकिन मैं आज आपको इन पचास क्वेश्चन में से ही कुछ अठारह उन्नीस क्वेश्चन बताऊंगा, सत्रह अठारह क्वेश्चन बताऊंगा, जिसको आप पढ़ करके अच्छे नंबर से पास होने वाले हो। ठीक है, तो देखिए मैं तो आपको कहूँगा कि फालतू चीज़ें नहीं पढ़नी है, हमें वो पढ़नी है। मैंने क्वेश्चन बहुत सारे लिख रखे हैं इसमें, ताकि मैं इन क्वेश्चन में से अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको छांट के बता सकूँ, जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। देखिए सबसे पहले हमारे पास एक क्वेश्चन आता है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हो सकता है शॉर्ट में आ जाए, लेकिन आपके गैस पेपर नोट्स में जैसे भी है आप वैसे कर सकते हो, या फिर हम जो आपको नोट्स आपको प्रोवाइड कराएंगे अपनी वेबसाइट पर, या हमारा एक एप्लीकेशन है Paper Hacker Official App, वहां पर भी मैं आपको करा दूंगा। ठीक है, देखिए इसमें क्या है, वो आपको पेमेंट फिर वहाँ भी करना पड़ेगा, लेकिन मैं आप चाहता हूँ वेबसाइट पर जाओ, वहाँ पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो यहाँ देखिए क्या है, बाकी अभी हाल ही में शायद आज है उनतीस मार्च, और उनतीस मार्च आज तो नहीं पड़े हैं, लेकिन दो तीन दिन के बीच में ये सारे नोट्स वेबसाइट पे पड़ जाएंगे, मतलब कि एक या फिर दो अप्रैल तक वेबसाइट पर ये मिल जाएंगे आपको। ठीक है, Doctor Bano Online पर। अब यहाँ देखिए, यहाँ डी डी क्यू एक क्वेश्चन आएगा कि D D, D D Q क्या है, ये आप बताइए। ये शॉर्ट में भी आ सकता है, लॉन्ग में भी आ सकता है। आप इस क्वेश्चन को एक याद कर लीजिए। एक क्वेश्चन यहां से एक और है जिसे कहते हैं एम सी पी बी ए, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं मेटा कैलोरो मेटाक्लोरो पैरबेंजोइट एसिड के नाम से जाना जाता है, इसको फुल फॉर्म है। इसके ऊपर एक टिप्पणी लिखने के लिए बोलता है, और हो सके तो आप इसको पढ़ लेना, पढ़ने में कुछ नहीं जाता, एक बार पढ़ लेना। उसके बाद में एक क्वेश्चन यहाँ भी बोला गया है, देखिए यहाँ यदि मैं बात करूं एस आई ओ टू के नाम से आता है, इसको हम सेलेनियम डाई ऑक्साइड बोलेंगे, सेलेनियम डाइऑक्साइड, जैसे एस आई ओ टू बोलेंगे। ये भी एक क्वेश्चन आता है शॉर्ट में, लेकिन देखिए क्वेश्चन तो ऐसे बहुत सारे हो जाएंगे, लेकिन हाँ इन क्वेश्चनों को आप थोड़ा नोट कर लीजिए और इसको एक बार रीड कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद में मैं लास्ट में बस एक ही चीज़ बोलूँगा, ये वाला अभिकर्मक आप याद कर लेना। ये है आपको कॉलिक्स, जो आपका देखिए यह है कॉली कॉलिक्स अभिकर्मक। ठीक है, तो जो कॉलिन्स के नाम से बोलेंगे, ठीक है, तो कॉलिन्स अभिकर्मक जो है, कॉलिन्स अभिकर्मक के बारे में आपको याद कर लेना। ठीक है, तो कॉलिन्स अभिकर्मक हो गया, क्लियर हो गया। और इसमें उत्प्रेरक बाकी छोड़ दीजिए, सोडियम बैरोऑक्साइड टिप्पणी लिखिए, खत्म करिए। ये हमारे कुछ रह गए क्यू क्यू डी, ठीक है, एम सी M C P B A, इसको आप याद करेंगे, और एस आई ओ टू के बारे में। ये छोटी सी टिप्पणी लिखने के लिए आती है, इसको बनाने की विधि, अब टिप्पणी पूछेगा कि टिप्पणी लिखिए तो आप वो टिप्पणी वहाँ पे लिख देनी है, उनके बारे में बता देने हैं। उसके बाद में एक मैंने आपको बताया कॉलिंस के नाम से, कॉलिंस अभिकर्मक, अभिकर्मक क्या है, अभिकर्मक का टिप्पणी पूछेगा कॉलिंस अभिकर्मक पर, तो कॉलिंस अभिकर्मक पर भी एक टिप्पणी याद कर लेना छोटी सी, ठीक है। ये शायद वेरी शॉर्ट में या फिर शॉर्ट में भी पूछ सकता है। उसके बाद में यूनिट नंबर यदि मैं टू में जाऊं तो यूनिट नंबर टू में यदि बात करूं तो आपको महत्वपूर्ण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है कार्बन धात्विक यौगिक। देखिए कार्बन धात्विक यौगिक वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको बनाने की विधि और इसके उपयोग के बारे में पढ़ लेना, और ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग में फंसेगा, इसलिए मैं इसको कहता हूँ इसको मोस्ट पे रखते हैं। इसको क्या रखते हैं साथियों, मोस्ट पर लगाते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिए और अपने बुक में नोट्स में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में एक क्वेश्चन आता है कार्बन लिथियम यौगिक बनाने की विधि, इस क्वेश्चन को भी आपको पढ़ना है। देखो कार्बन धात्विक यौगिक पूछा था, अब हमसे कार्बन लिथियम पूछा है, तो ये दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में कार्बन जिंक भी पूछ लेता है, मैं लेकिन जिंक को नहीं बोलता हूं। आप देखिए यहां से कई क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन ये तीन में से एक क्वेश्चन आपका लॉन्ग में फंसेगा, तो इसलिए मैं बोलता हूं कि कार्बन, कार्बन धात्विक और कार्बन लिथियम को पढ़ लेना वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और देखिए ग्रियान अभिकर्मक, इसको हटा दीजिए, खत्म करते हैं। अब यूनिट नंबर पहुंचते हैं हम तीन में। हमने कितने बताए, इसमें सिर्फ दो क्वेश्चन बताए, दो यूनिट में, ऊपर हमने लगभग में चार क्वेश्चन क्लियर कर चुके हैं, ठीक है। यूनिट नंबर तीन में हम जाते हैं तो हमसे यूनिट नंबर तीन में हमसे पूछता है कि कीटो जो कीटोनो है, कीटोन जिसे बोलते हैं, कीटोनों के बनाने की विधि या कीटोन बनाने की विधि। तो आप याद रखिए कीटोन बनाने की विधि भी आपको याद करनी है, ये आपको मोस्ट पे लगा देना है। क्या है, मोस्ट। और मोस्ट मैंने कहता हूँ तो एल्डिहाइड्स, एल्डिहाइडो और कीटोनो बनाने, मतलब एल्डिहाइड बनाने की विधि आपको देखनी है एंड कीटोन बनाने की विधि आपको देखनी है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में एक कुछ अभिक्रिया आती है, कुछ रिएक्शन आती है जो पेपर में बहुत ज्यादा पूछी जाती है, जिसमें हम बोलेंगे कैनिजारो अभिक्रिया, वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट कर लीजिए एंड मोस्ट पर लगा दीजिए। आप ये मत पूछिए कि शॉर्ट में आएगा या वेरी शॉर्ट में आएगा, तो कैसे भी है आपको पढ़ना है, ठीक है। ये है आपके विटिंग्स अभिक्रिया, इसको आपको पढ़ना है। और साथ में एक अभिक्रिया है देखो परकिंग, परकिन अभिक्रिया, तो यह है परकिन अभिक्रिया, परकिन रिएक्शन से बोलेंगे तो ये भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको भी नोट कर लीजिए। उसके बाद में बेंजाइन संघनन के बारे में बात करें तो बेंजाइन रिडक्शन जो आती है, रिएक्शन बोलेंगे इसको, तो इसको भी आपको देखना है बेंजाइन रिएक्शन को, ठीक है, जिसे संघनन बोल, मोस्ट इंपोर्टेंट है इसको भी। तो हमने कितने पढ़े, चार ऑप्शन पढ़ चुके हैं, चार क्वेश्चन यहाँ पढ़े हैं, ज्यादा नहीं है, इसको भी आपको नोट डाउन कर लेना है, ओके। उसके बाद में यूनिट नंबर चार में जब हम पहुंचते हैं तो यूनिट नंबर चार में हमसे कुछ पूछता है, जैसे कि एसिड क्लोराइड क्या है, इनकी बनाने की विधि आपको देखनी है, और मोनोकार्बोनिक अम्लों का निर्माण की विधि, एक क्वेश्चन ये देख लीजिएगा। उसके बाद में एक क्वेश्चन ये देख लीजिएगा, दो क्वेश्चन हमने बताए, बाकी कुछ नहीं देखना। एक आता है एस्टर के बारे में। एस्टर क्या होता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एस्टर और एथिल, यहाँ देखें एथिल एसीटेट बनाने की विधि भी आपको याद करनी है। तो जितने भी मैं आपको यहाँ बंद कर रहा हूँ आप इसको याद कर लें, एक बार पढ़ लें। यदि उसके बाद में उसको यदि आपके पेपर में बनता है ये सारे क्वेश्चन तो आप बिल्कुल छाप के आएंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से। लेकिन फिर भी यदि क्वेश्चन आपको याद नहीं हो पा रहा है तो जो मैं मोस्ट की बात करता हूँ उसको अच्छी तरीके से पढ़ लें, बाकी जो बॉक्स में बंद कर रहा हूँ उसको एक बार पढ़ के चले जाएं ताकि उसको बना बना कर सके। लेकिन जो मैंने बॉक्स में मोस्ट इंपोर्टेंट जो बोल दिया, जहाँ मोस्ट बोल दिया उसको रटना ही रटना है, ठीक है। उसके बाद में आपको एक्रिलिक अम्ल और क्रोनिक अम्ल को खत्म दीजिए और उसके बाद में मैलिकल अम्ल इसको भी खत्म करते हैं, उसको नहीं करते। यूनिट नंबर पाँच में पहुंचते हैं साथियों। यूनिट नंबर पाँच में हमें क्या क्या पढ़ना है, तो यूनिट नंबर यदि पाँच की बात करूं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है जिसे बोलते हैं, देखिए एसिटो एसिटल एस्टर जिसे बोलते हैं, बनाने की विधि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप एक बार जरूर पढ़ लें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जिसे हम एथिल के नाम से जानते हैं, एथिल एसिटो एसीटेट के नाम से, ठीक है। और इसको ही हम क्या बोलते हैं, एसिटो एसिटिक एस्टर के नाम से जाना जाता है। इसको बनाने की विधि आपसे पूछेगा तो आप इसको मोस्ट पर लगा लीजिए, वेरी, जिसे हम बीबीआई बोल सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोल सकते हैं, ओके। उसके बाद में ये क्वेश्चन हमारा क्लियर हो गया। एंड उसके बाद में बात करूं तो मैलिंग एक्स्ट्रा बनाने की, तो एक हो सके तो आप इसको पढ़ सकते हैं, एक बार पढ़ लीजिए। बाकी मोस्ट तो मैंने ऊपर वाला लगवा दिया, इसको आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि यूपी की मैं सभी यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, यूपी ऑल यूनिवर्सिटी के लिए तो ये इंपॉर्टेंट्स है, क्योंकि यूपी के सभी यूनिवर्सिटी का syllabus जो है वो सेम है, बस कुछ हो सकता है यूनिट आगे पीछे हो, वरना सेम ही है, कोई चेंजेस नहीं है। मैंने देख लिया बहुत सारी यूनिवर्सिटियों का, चाहे आप मेर-, मेरठ यूनिवर्सिटी से हो, आगरा यूनिवर्सिटी से हो, कानपुर से हो, कहीं से हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट्स है। उसके बाद में देखो नाइट्रो एल्केन क्या होता है, नाइट्रो एल्केन क्या है बनाने की विधि। और मैं यदि बात करूँ नाइट्रोबेंजीन बनाने की विधि, तो नाइट्रोबेंजीन बनाने की विधि मैं कहूँगा कि यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, इसको हम मोस्ट बोलेंगे। और उसके बाद में एक क्वेश्चन है अमीन बनाने की। देखिए फर्स्ट और सेकंड और थर्ड अमीन बनाने की विधि भी आपको याद होनी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपसे पूछता है नाइट्रो एल्किन बनाने की भी विधि, एक बार पढ़ के जाएं। तो मैंने तीन क्वेश्चन यहाँ एक्सप्लेन किए हैं। बाकी कुछ रिएक्शन है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि बात करें गटरमैन, ठीक है, एक गटरमैन अभिक्रिया के नाम से आता है, रिएक्शन से बोलते हैं, गटरमैन रिएक्शन वेरी इंपॉर्टेंट है, और एल्डिहाइड संलयन के नाम से भी आती है, तो आप इसको भी पढ़ लें। दो क्वेश्चन यहाँ बनेंगे, दोनों क्वेश्चन को पढ़ लें। होवेन हॉच अभिक्रिया मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़ के ही जाएंगे और इसको भी आप पढ़ के जाएंगे, ये मोस्ट है, ठीक है। इसको तो मुझे मैंने मोस्ट बोल दिया, उसको मोस्ट पढ़ना ही है, उसको छोड़ना नहीं है किसी भी हालत में, ठीक है। डाइएसिटिकरण एल को इसको खत्म कर दीजिए और एजो संलयन अभिक्रिया इसको भी हम हटा देते हैं। उसके बाद में यूनिट नंबर सेवन में पहुंचते हैं साथ ही। यूनिट नंबर सेवन में हमें क्या क्या पढ़ना है, यूनिट नंबर सेवन में आपको देखिए मोस्ट मोस्ट बताऊंगा, तो एक तो पिरोल बनाने की विधि आप पढ़ेंगे और पीरिडीन बनाने की विधि पढ़ेंगे। तो ये दोनों विधि को आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसको पढ़ेंगे। और फ्यूरेन बनाने की विधि तो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इन ये दो में से एक विधि आपसे पूछी जाएगी, वो भी लॉन्ग में, पेपर में पूरा सब कुछ यही फंसेगा। और एक क्वेश्चन इसमें से और पढ़ना है सात मिनट में, जिसे बोलते हैं ये वाला, देखो क्लोनिन और आइसोक्लोनिन का संश्लेषण कैसे होता है, मतलब बनाने की विधि क्या है, ठीक है, संश्लेषण कैसे होता है या फिर उसे बनाने की विधि भी आपसे पूछ सकता है। आइसोक्लोबिन और क्लोबिनिन, ठीक है, दोनों को आप अच्छे तरीके से याद करेंगे। और बात करेंगे हम यूनिट नंबर एट में, यूनिट नंबर एट आठ में जिसे बोल सकते हैं, और इसमें आपसे पूछेगा कि जो एल्केलाइड है, एल्केलाइड क्या होते हैं और एल्केलाइड को कैसे पहचाना जा सकता है और एल्केलाइड की संरचना क्या है। तो ये हम इसको मोस्ट बोलते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, अब इसको रट के ही जाएंगे। और टर्नी, टर्नी, टर्पिन की बात करें एंड कोकीन, देखिए कोकीन के बारे में आप पढ़ लें तो ये क्वेश्चन थे मोस्ट इंपोर्टेंट। अब हम इससे अलावा कुछ और नहीं बताएंगे 2024 में आने वाले क्वेश्चन। तो साथियों आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और इससे रिलेटेड कोई भी आपको क्यूरी है, आपको कोई जानकारी लेनी है तो आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। Thank you.